नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बीए के छात्र जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री यानी कि इतिहास है, उनके लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाले नई शिक्षा नीति पर आधारित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में पूरा का पूरा मॉडल पेपर में आप सब आप सब लोगों के सामने रखने वाला हूँ। पूरा का पूरा मॉडल पेपर देख लीजिए, आपके एग्जाम में इसी प्रकार का पूरा का पूरा मॉडल यानी क्वेश्चन पेपर आने वाला है नई शिक्षा नीति के हिसाब से, तो पूरा का पूरा ध्यान दीजिएगा। जिन भी यूनिवर्सिटियों में सब्जेक्टिव बेस का एग्जाम होने वाला है यानी लिखित होने वाला है, इनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि पूरा का पूरा मॉडल पेपर हम हल करने का प्रयास करेंगे। आप लोग देख लीजिए ये पूरा का मॉडल पेपर है। कुछ क्वेश्चंस में बहुविकल्पीय हैं, कुछ अति लघुत्तरीय हैं, कुछ लघुत्तरीय हैं, कुछ विस्तृत उत्तरीय हैं। पूरा का पूरा मॉडल है, ये पिछले साल का है, यूनिवर्सिटी में पूछा गया, तो इसमें से कुछ ना कुछ क्वेश्चन इस बार भी पूछे जाएंगे, तो याद रखिएगा, ठीक है। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन आज के इस वीडियो का देखते हैं। देख लीजिए पूरा पेपर है, ये पिछले साल का ही है, ठीक है, पिछले साल ये हुआ था, ठीक है, 2021 देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है, बीए हिस्ट्री पेपर, ठीक है। और आप लोग यहाँ पर देख लीजिए तीन घंटे का समय मिला था और सत्तर नंबर के आप लोगों को पूर्णांक था, ठीक है, और जिसमें से पच्चीस अंक आप लोगों को प्राप्त करने थे, ओके। तो चलिए पहले सेशन ए, आपके एग्जाम में इसी तरह तीन पार्ट में क्वेश्चन आएंगे, session A, session B, session C, ठीक है। हो सकता है कि आ बा सा ऐसे हो जाए, ठीक है, तो समझिएगा आप लोग। तो कुछ क्वेश्चन जो बहुविकल्प है उनको हल करेंगे, पहले देखते हैं आंसर क्वेश्चन और आंसर, यानी कि क्वेश्चन जो दिए गए हैं वो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, तो जिस भाषा में आपको कंफर्टेबल लगता है वो समझिएगा। पहला क्वेश्चन है कि इनमें, हम तो हिंदी में ही पढ़ेंगे दोस्तों, ध्यान रखिएगा क्योंकि समझाने में अच्छा होगा। लिखा है कि इनमें से कौन पुरातात्विक स्रोत नहीं है, यानी इनमें जो ऑप्शन दिए गए हैं अभिलेख, मुद्राएं, स्मारक, यगा, ठीक है, वृत्तांत, तो इनमें से कौन, ठीक है, पुरातत्व का स्रोत नहीं है। तो आपको ऑप्शन दिख गए हैं कि अभिलेख, मुद्राएं, स्मारक, यगा, वृत्तांत, ठीक है, ध्यान रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से जो पुरातत्व का स्रोत नहीं है वो है यगा वृत्तांत, याद रखिएगा यगा वृत्तांत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसी को इंग्लिश में यहाँ पर दिया गया है, आप लोग इंग्लिश पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में पाषाणकालीन सभ्यता की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में पाषाणकालीन सभ्यता की खोज किसने थी। ऑप्शन आपको मिल गए हैं मिस्टर ब्रूसफुट, बी नंबर बा है दयाराम साहनी, और सा नंबर है मैक्स मूलर, और द नंबर है रबिन्स, ठीक है, याद रखिएगा। तो भारत में पाषाणकालीन सभ्यता की जो खोज किया है वो किए हैं मिस्टर ब्रूसफुट ने, यानी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ नंबर, याद रखिएगा। या फिर ए आ ऐसे भी हो सकता है आपके वहाँ पर serial A B C D दे दिया जाएगा, फिर का खा गा दे दिया जाए, यहाँ पर तो दिया गया है आ बा सा दा, ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आ नंबर, मिस, ठीक है, मिस्टर ब्रूसफुट। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं।
यानी कि हड़प्पा सभ्यता में जो बंदरगाह है उसके साक्ष्य किससे मिले हैं? यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन दे दिया गया है मोहनजोदड़ो से, ठीक है, राखी राखी गढ़ी से, लोथल से, हड़प्पा से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जो तीन नंबर क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा लोथल, याद रखिएगा, बंदरगाह साक्ष्य लोथल से मिले हैं। ओके, चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि कंबोज, ठीक है, महाजनपद की राजधानी थी, घटक थी, पोतन थी, ठीक है, सुतितपति, तक्षशिला। तो इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा, मैं आपको बता दूं, जो कंबोज की महाजनपद थी, कंबोज महाजनपद की राजधानी जो थी वो थी, ठीक है, याद रखिएगा Takshashila, the number right answer हो जाएगा, कंबोज महाजनपद की राजधानी तक्षशिला थी। ओके, अगला प्रश्न है कि गृह त्याग के समय गौतम बुद्ध की आयु कितनी थी? यानी कि जब गौतम बुद्ध जी जब घर से वो चले गए, यानी कि वो घर को त्याग कर दिए, ठीक है, तो उस समय उनकी उम्र क्या थी? जैसे आप लोग एग्जांपल मान लीजिए आप लोग गांव में रहते हैं तो अचानक से आप लोग शहर चले जाएं, जिस डेट को जाएं उस डेट को या फिर उस सन को कौन सा सन था, उसी तरह इन्होंने जब घर त्यागा तो उस समय कितने इनकी उम्र थी? पच्चीस वर्ष के थे, तीस वर्ष के थे, बत्तीस वर्ष के थे, तीस वर्ष के थे, पैंतीस वर्ष के थे। दोस्तों मैं आपको राइट आंसर बता दूं कि इन जो ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो इनमें से राइट आंसर दिया ही नहीं। मैंने रिसर्च किया तो मुझे मिला कि ये उनतीस साल की अवस्था में या उनतीस साल वर्ष के थे तब ये घर त्याग कर दिए थे, ठीक है, यानी कि घर से चले गए थे उनतीस, ठीक है, वर्ष की अवस्था में। लेकिन इसमें उनतीस ऑप्शन नहीं दिया गया है, ठीक है, तो आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा जब भी आप, हो सकता है कि आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन आ जाए और उनतीस ना हो, ठीक है, तो आप लोगों को करना क्या होगा, तीस पे सिलेक्ट करना होगा कि तीस वर्ष की अवस्था में चले गए थे, ठीक है। फिलहाल उनतीस आएगा तो उनतीस सिलेक्ट करिएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ हुई थी? बनारस में हुई थी, कुशीनारा में हुई थी, सारनाथ में हुई थी, पावापुरी में हुई थी। तो स्वामी, ठीक है, महावीर स्वामी जी की जो देहावसान या फिर इनकी देहांत हुआ था वो पावापुरी में हुई थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दा नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मौर्य काल में दीवानी न्यायालय का प्रमुख कहलाता है, उद्गाता, अंतपाल, प्रवेशथा, व्यवहारिक। तो जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम है कमेंट सेक्शन खाली है, आप लोग बता सकते हैं इसका आंसर, ठीक है। तो जहाँ तक मैंने रिसर्च किया वहाँ तक मुझे मिला है कि मौर्य काल में दीवानी न्यायालय का जो न्यायालय का प्रमुख कहलाता था वो व्यवहारिक कहलाता था, द नंबर. फिलहाल आप लोगों के हिसाब से क्या है वो कमेंट सेक्शन में बताइए। मुझे जहाँ तक रिसर्च किया मैंने वहाँ तक मैंने यही चीज़ आंसर दा ही पाया है, इसलिए व्यवहारिक, ठीक है, व्यवहारिक कहलाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मणिमेखलाई के रचनाकार थे तिरुकादेवार, ठीक है, तिरुक कादेवार, और तिरुवल्लुर और शीतलय सत्तानार और तिलक पीएम, ठीक है, तोलका पीएम, याद रखिएगा तोलका पीएम। तो जो ऑप्शन दे दिए गए इनमें से जो मणि मैखले के जो रचनाकार थे, ठीक है, याद रखिएगा मणि मेखले के जो रचनाकार थे वो क्या थे, जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, शीतलय सत्यनार, ठीक है, शीतलय सत्यनार कम थोड़ा आप लोगों को पढ़ने में थोड़ा प्रॉब्लम होगी या थोड़ा हार्ड ये वर्ड है तो आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। मणि मोखले के रचनाकार शीतलय सत्यनार हैं। अगला प्रश्न है कि गुप्त काल में व्यवहारिक, ध्यान दीजिएगा, गुप्त काल में व्यवहारिक का प्रमुख कहलाता था कुलिक, पुरपाल, नगर श्रेष्ठ, ठीक है, सार्थवाह। तो गुप्त काल में, ठीक है, ध्यान दीजिए, गुप्त काल में व्यापारी का जो प्रमुख कहलाता था उसका जो नाम है वो सार्थवाह है, सार्थवाह कहलाता था, यानी कि राइट आंसर द हो जाएगा, सार्थवाह, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद कासिम के आक्रमण के समय सिंध के राजा कौन थे, यानी कि जब मोहम्मद कासिम के आक्रमण जब हुआ उस समय तो सिंध का राजा था वो कौन था, तो उस समय जो सिंध के राजा थे आपको दे दिए गए हैं सबुक्तगीन, ठीक है, सबुक्तदीन, परिमाल, दाहिर, जयपाल। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उस समय जो राजा थे सिंध के राजा जो थे वो राजा दाहिर थे, याद रखिएगा, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, बा नंबर, ठीक है, राजा दाहिर उस समय सिंध के राजा थे, याद रखिएगा, राजा दाहिर। अगला प्रश्न है कि विक्रम विलास के रचनाकार कौन थे? जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम है इसे कमेंट करके बता सकते हैं। आप लोग के लिए क्वेश्चन आप लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, आपके लिए ये क्वेश्चन, ओके। अगला प्रश्न है कि रत्नपुर नगर की स्थापना किसने की थी? जगदेव ने, लक्ष्मी देव ने, रत्नदेव प्रथम ने, रत्नदेव द्वितीय ने। तो रत्नपुर नगर की जो स्थापना है, ठीक है, वो रत्नदेव द्वितीय ने की थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर दा हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसमें जो बहुविकल्पी यानी कि वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न दिए गए थे वो मैंने आप लोगों को सारे के सारे हल करा दिए। फिलहाल इसमें जो दिया गया था कि इसमें से आप सभी को सिर्फ दस बारह क्वेश्चन है, जिसमें से दस आप लोगों को हल करने होंगे, यानी कि बारह बहुविकल्पीय प्रश्न है जिसमें दस के आंसर आप लोगों को देना ही देना होगा, ठीक है, तभी आप लोगों को पूरे नंबर मिलेंगे। तो हालांकि मैंने बारह के बारह आप लोगों को हल करा दिए। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन की ओर, ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट सेशन कौन है, खंड खंडबा, ठीक है, यानी कि सेशन बी। इसमें कहा जा रहा है कि अति लघुत्तरीय प्रश्न है, लिखा है कि अति लघुत्तरीय प्रश्न शब्द सीमा सत्तर से सौ शब्द, यानी कि जो अति लघुत्तरीय प्रश्न है उनका जो आंसर आप लोगों को देना, उत्तर देना है, वो सत्तर से सौ शब्द के बीच में देना है। दिए गए पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर देना है, यानी कि इसमें पांच प्रश्न दिए गए हैं जिसमें से आप लोगों को तीन के आंसर देना है, जिसमें से आप लोगों को अच्छे से जानकारी हो, अच्छे से आप लोगों को समझ हो, उस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। ऑप्शन दे दिए गए हैं पांच, सिलेक्ट करना है तीन, तीन के आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, लिखा है इतिहास के पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन कीजिए। तो आपने ऊपर ऊपर पर अभी क्या देखा था, इतिहास के पुरातात्विक स्रोत, तो मैंने आप लोगों को क्या क्या बताया था अभी ऊपर देख लीजिए, फिर से मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, ओके।
अभिलेख, मुद्राएँ, स्मारक। तो ये प्रमुख इतिहास के स्रोत हैं, अभिलेख है, ठीक है, मुद्राएँ हैं, तो इन्हीं के बारे में आप लोगों को लिखना है डिटेल में, ठीक है। पॉइंट वाइज के जैसे अभिलेख उसके बारे में लिख दीजिए, मुद्राएँ उसके बारे में लिख दीजिए, ठीक है। इसी तरह जो भी स्रोत हैं उनके बारे में आप लोगों को डिटेल में लिखना है, ओके, जो कि सत्तर से सौ शब्द में होने चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बौद्ध धर्म के विकास के कारणों की व्याख्या करें, यानी कि जो बौद्ध धर्म है वो किस कारणों से, ठीक है, उसका विकास हुआ। भाई जैसे कि कोई कुछ काम करता है तो उसमें क्या कारण थे, किस वजह से वो विख्यात हुआ या फिर उसका विकास हुआ, ठीक है। जैसे गांव हो गया या फिर आपका शहर हो गया, वो किस कारणों से विख्यात हो गया, उसमें क्या सुविधाएं थी, पानी था या फिर नल लगे या फिर लाइट फैसिलिटी थी, ठीक है, और भी जो फैसिलिटी है, सुविधाएं वो मिली, इस वजह से वो फेमस हुआ। इसी तरह बौद्ध धर्म के विकास के कारणों की व्याख्या कीजिए, क्या क्या कारण थे उसके विकास के, okay. Explain the reason for the development of the, ठीक है, बौद्ध धर्म यानी कि बुद्धिज्म, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन हो गया। अगला है, फिलहाल इस दो क्वेश्चन का राइट आंसर तो आप लोग आसानी से दे देंगे, हमें भरोसा है कि ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत आसानी से दे देंगे, तो ये आप लोगों के छः नंबर क्लियर हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कलिंग युद्ध का वर्णन कीजिए। अगर कलिंग वॉर के बारे में आप लोगों को मालूम है, ठीक है, इस युद्ध के बारे में तो लिख सकते हैं। उसके बाद इसमें हालांकि दूसरा भी क्वेश्चन दिया गया है कि पल्लवकालीन वास्तुकला का वर्णन कीजिए, चाहे आप इसका आंसर दे दीजिएगा। छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति का वर्णन कीजिए, तो छत्तीसगढ़ की जो भौगोलिक स्थिति क्या थी, भौगोलिक ध्यान दीजिएगा, जियोग्राफिकल लोकेशन, ठीक है, वो कैसी है, वर्णन करना है। तो ये तीन क्वेश्चन, इसमें से एक का आंसर आप लोगों को देना, दो ऊपर कंप्लीट हो गए तो तीन हो जाएंगे, तो आपको पूरे के पूरे कितने नंबर मिल जाएंगे, नौ नंबर मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है, याद रखिए, ठीक है। तीन त्राकी नौ, तीन करेंगे पर क्वेश्चन के तीन नंबर आप लोगों को मिलने वाले हैं, ओके। ये क्लियर हो गया आप लोगों को अति लघुत्तरीय क्वेश्चन। हालांकि अगर आप लोग इसका आंसर ढूंढना चाहते हैं तो गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, या फिर आप लोगों के लिए आप बोलेंगे तो हालांकि बहुत सारी वीडियो मैंने बनाई जिसमें आंसर भी बताया है और सब्जेक्टिव वाले, ठीक है, लघुत्तरीय अति लघुत्तरीय, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और गूगल पे भी सर्च मार सकते हैं या फिर अपने क्वेश्चन बैंक में, ठीक है। अगला है जो कि मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो बता दे रहा हूँ, खंडसा। तो खंडसा में देखते हैं कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खंडसा में लिखा है कि जो लघु उत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं इसमें से 200 से 250 शब्दों में आप लोगों को आंसर लिखना है, याद रखिएगा। अति लघु उत्तरीय में 70 से 100 हैं और लघु उत्तरीय में 200 से 250 शब्दों में उसका आंसर देना होगा। पांच प्रश्न दिए गए हैं जिसमें से तीन को अटेम्प्ट करना है, यानी कि तीन के आंसर आप लोगों को देना है। पर क्वेश्चन के आप लोगों को जो नंबर मिलने वाले हैं वो छः नंबर मिलने वाले हैं, यानी एक क्वेश्चन के आंसर देंगे तो छः नंबर मिलेंगे, अगर तीनों का आंसर देंगे पाँच में से तो पूरे के पूरे छत्तीस अट्ठारह नंबर मिलने वाले हैं। तो क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के नगर नियोजन का वर्णन कीजिए। तो हाई होप हड़प्पा सभ्यता के बारे में आप लोगों को नॉलेज है ही। हड़प्पा सभ्यता के बारे में विस्तार से लिख डालिए, तीन से चार, दो तीन, तीन पेज में पूरे के पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे।
अगर ना ही भी देगा तो चार नंबर तो एग्जामिनर देगा ही, हड़प्पा सभ्यता के बारे में लिख देंगे, ठीक है, उसका नगर का नियोजन कैसे हुआ उसके बारे में। अगला प्रश्न है कि सोलह महाजनपदों का वर्णन कीजिए। तो इतिहास में सोलह महाजनपद कौन थे उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, डिस्क्राइब, ठीक है, सिक्सटीन महाजनपद, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अशोक के धर्म को समझिए, ठीक है, अशोक का धर्म कैसा था उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ओके। कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है फिलहाल, अगर आप लोग समझेंगे तो, जो नहीं समझदार है या फिर नहीं समझ रहा तो उसके लिए तो हार्ड है ही, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का वर्णन कीजिए। चलिए अगला प्रश्न पढ़ लेते हैं। लिखा है कि छिदांक नागवंश का सविस्तार वर्णन कीजिए, ठीक है। तो ये कुल मिला के पांच क्वेश्चन दिए गए, जिसमें से आप लोगों को तीन के आंसर देना है, जिसके बारे में मालूम है अधिक जानकारी वो उसका आंसर लिख डालिएगा, ठीक है। चलिए अगले सेशन की ओर बढ़ते हैं। अगला सेशन है दा, यानी कि सेशन नंबर डी। इसमें बताया जा रहा है कि जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है इसमें से जो आंसर लिखना है, उत्तर लिखना है, वो 500 से 600 शब्द में आप लोगों को आंसर लिखना है और पर क्वेश्चन के आप लोगों को 11 नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है, याद रखिएगा, पर क्वेश्चन के 11 नंबर मिलने वाले हैं। पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं, तीन हल करने हैं, तो यानी एक क्वेश्चन के 11 नंबर मिलेंगे, तीन हल करेंगे तो तैंतीस मिल जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन है पहला कि भारतीय इतिहास के साहित्य स्रोतों का वर्णन कीजिए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा किसके बारे में बात हो रही है, भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोत क्या है उसके बारे में लिखना है। अगला है कि सिकंदर के आक्रमण और उसके प्रभाव का वर्णन कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मौर्यकालीन प्रशासन पर प्रकाश डालिए, इसके बारे में भी आप लोगों को ज़्यादा डिटेल में जाना की जरूरत नहीं है, आप लोग समझ गए होंगे, ओके, पढ़ लीजिएगा एक बार बस मौर्य काल के बारे में। लिखा है गुप्त काल की सामाजिक एवं आर्थिक दशा का वर्णन कीजिए। गुप्त काल की सामाजिक समाज में उसका क्या इम्पैक्ट था, समाज से, समाज के हिसाब से उसको किस नज़रिए से लोग देखते थे, और आर्थिक उसकी क्या स्थिति थी, आर्थिक मतलब रुपया पैसे वाली, ठीक है, तो वो आर्थिक स्थिति क्या थी, ठीक, गुप्त काल की, तो वो सामाजिक और आर्थिक दशा लिखना है, ठीक है, उसके बारे में वर्णन करना है। और लिखा है कि छत्तीसगढ़ के नामकरण का विस्तार का वर्णन कीजिए। तो छत्तीसगढ़ के नाम का जो किस वजह से नामकरण इसका पड़ा उसके बारे में इसको आप लोगों को सविस्तार वर्णन करना, उसके बारे में कम से कम 500 से 600 वर्ड, अगर आप लोग तीन से 400 वर्ड में भी लिख देंगे ना तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, अगर नंबर आप लोगों को एग्जाम में पूरे दे देगा, एक दो काटेगा तो कोई दिक्कत नहीं, पूरे में दे देगा, ठीक है। तो I hope ये पूरे का पूरे जो आप लोगों को मैंने खंड बताए, सेशन बताए, समझ में आ गए होंगे। ये पूरा का पूरा फुल मॉडल पेपर था। इसी तरह के आप लोग पाँच से छः मॉडल पेपर हल कर लीजिए, क्वेश्चन समझ लीजिए, तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप लोगों को कोई फेल नहीं कर पाएगा। तो सारे क्वेश्चन आप लोगों इसका आंसर ढूंढ के आप लोग बोलेंगे तो आंसर भी हम प्रोवाइड कर देंगे। हालांकि जो ज़रूरी थे आंसर बहुविकल्पीय वाले मैंने आपको बता ही दिए हैं, ठीक है। तो फिलहाल जो क्वेश्चन इसमें आप लोगों को रटना है वो रखना है मौर्यकालीन के बारे में, और दूसरा है भारतीय इतिहास के बारे में, और गुप्तकालीन के बारे में, ठीक, गुप्त काल के बारे में। तो ये सारे तीन चार क्वेश्चन हैं जो ये रट लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में फंस जाएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। और भी मॉडल पेपर इसी तरह के चाहिए, ठीक है, कि मैं आपको बताऊं तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए, और कौन से सब्जेक्ट का full model paper previous year का, पिछले साल का मॉडल पेपर चाहिए तो बताइए कमेंट में, हम वो भी आप तक प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।